हेलो स्टूडेंट्स, आज हम ऑनलाइन क्लास पर क्लास टेंथ के साइंस पेपर के सॉल्यूशन के साथ सामने आए हैं। आज हम क्लास टेंथ के CBSE science paper का हम दो सेक्शन का सॉल्यूशन करेंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी। तो आज के जो पेपर सेट है हमारा, वो पेपर सेट है थ्री और क्वेश्चन पेपर कोड जो है thirty one oblique one oblique three. तो क्वेश्चन पेपर सेट थ्री के हम आज दो सेक्शन का सॉल्यूशन करेंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए आपके सामने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस प्लस एसरेशन और रीजन के क्वेश्चन है। सेक्शन बी जो है वो आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। तो बिना किसी देरी के और आज के पेपर का हम सॉल्यूशन करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज का हमारा जो फर्स्ट सेक्शन ए का फर्स्ट क्वेश्चन है, the emission of brown fumes in the given experimental setup is due to. तो आपके क्वेश्चन के अंदर एक सेटअप दिया गया है इक्विपमेंट का, और उस इक्विपमेंट सेटअप में आपके सामने ये एक टेस्ट ट्यूब है और टेस्ट ट्यूब को यहाँ पर बर्न किया गया है इस सिलेंडर से। ये आपका बर्नर है, बर्नर, और यहाँ पर कुछ केमिकल था, उस केमिकल को जब हमने बर्न किया और ये केमिकल यहाँ पर दे रखा है lead nitrate. Lead nitrate means P B N O three, P B N O three whole twice. तो ये P B N O three whole twice जो है हमारा लेड नाइट्रेट है। जब इसको हम बर्न करते हैं तो यहाँ से हमें एक ब्राउन फ्यूम हमें दिखाई देती है। तो हमें ये बताना है कि इस प्रोसेस के अंदर क्या होता है और ये रिएक्शन जो है वो कौन सी रिएक्शन होती है। तो देखिए, जब हम थर्मल, क्योंकि ये हम हीट दे रहे हैं, ये हीट है हमारा, हीट मीन्स टेम्परेचर और इसको हम कहते हैं थर्मल। तो जब लेड नाइट्रेट का P B N O three whole twice का हम क्या करते हैं, हीट करते हैं। जब हम इसको हीट करते हैं तो यह पीबी ऑक्साइड बनता है, प्लस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनेगा, प्लस ऑक्सीजन यहाँ पर रिलीज होता है। तो यहाँ पर जो लेड ऑक्साइड बनता है, ये लेड ऑक्साइड येलो कलर का, येलो कलर का प्रोडक्ट बनता है, और जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है ये गैस ब्राउन फ्यूम के रूप में, ब्राउन फ्यूम की फॉर्म के अंदर रिलीज होती है। तो इस फर्स्ट क्वेश्चन का जो ऑप्शन होगा वो ए होगा, थर्मल डिकम्पोजिशन। तो ये रिएक्शन कौन सी होती है? Thermal decomposition, thermal decomposition. तो thermal decomposition of lead nitrate which produce brown fume of nitrogen dioxide, इसको हम क्या कहते हैं? Nitrogen dioxide, nitrogen dioxide. ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा? Right answer A. Question number 2, in the experimental setup given below it is observed that on passing the gas produced in the reaction in the solution X, the solution X first turn milky and then colorless. The options that justify the above stated observation is that X is aqueous calcium hydroxide. तो आपको इस क्वेश्चन में बताया गया है कि X जो है वो क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के अंदर जब हम गैस पास करते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक मिल्की प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट होगा, और एक्सेस CO2 या एक्सेस गैस जब हम पास करते हैं तो ये मिल्की प्रोडक्ट जो है वो कलरलेस प्रोडक्ट में बदल जाता है। तो इसके ऑप्शंस क्या होंगे? तो इसमें चार ऑप्शन में से जो सेकंड ऑप्शन है वो आपका करेक्ट ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन ये है, it turns milky due to formation of calcium carbonate and on passing excess of carbon dioxide it becomes colourless due to formation of calcium hydrogen carbonate which is soluble in water. तो इस रिएक्शन को हम यहाँ पर शो करते हैं। रिएक्शन को देखिए मेरे डियर स्टूडेंट्स, देखिए ये हमारे पास सबसे पहले हम Na2CO3 sodium carbonate का जब टू एच सी एल, ये हमारे क्वेश्चन में दिया गया है। क्वेश्चन में जो हमें दिया गया है उसमें देखिए आप, क्वेश्चन के अंदर हमें दिया गया है, इस आपके डायग्राम के अंदर अगर हम देखेंगे तो डायग्राम में देखिए जो हमारा ट्यूब है उस टेस्ट ट्यूब के अंदर डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और सोडियम कार्बोनेट है। तो सोडियम कार्बोनेट और एच सी एल की जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो इसको जब हम रिएक्शन करवाएँगे तो ये हमारे पास टू एन ए सी एल बनेगा प्लस सी ओ टू बनेगा और एच टू ओ बनेगा। ओके, अब जो रिलीज सी ओ टू है, ये रिलीज सी ओ टू है वो हम किस में पास कर दें, pass in, pass in calcium हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, जिसको आप कह रहे हैं एक्स, ठीक है। इस एक्स के अंदर जब हम ट्रांसफर करते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस CO2, तो इससे क्या रिएक्शन से क्या प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ पर एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, calcium carbonate plus H2O। ये कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो मिल्की वाइट होता है, मिल्की वाइट, ये मिल्की वाइट कलर का प्रोडक्ट होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब इस रिएक्शन के अंदर कैल्शियम हाइड्रो कार, कार्बोनेट के अंदर अब एक्सेस CO2 यदि हम पास करते हैं, एक्सेस CO2, तो एक्सेस CO2 को पास करते ही यहाँ पर क्या बन जाता है, calcium di calcium hydrogen carbonate बन जाता है। ये कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो क्या है, सोल्यूबल होता है, सोल्यूबल इन वाटर, एंड ये मिल्क लेस हो जाता है, तो इसको हम बोलते हैं मिल्की नेस प्रोडक्ट। तो यही हमारा सॉल्यूशन इस क्वेश्चन के ऑप्शंस के अंदर दे रखा है कि फर्स्ट it turn, जो बी ऑप्शन है वो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। It turns milky due to formation of calcium carbonate. तो देखिए कैल्शियम कार्बोनेट CO2 के एक्सेस से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसको आप कह रहे हैं एक्स, वो किसमें कन्वर्ट हो गया है, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, और calcium carbonate and excess of carbon dioxide, excess carbon dioxide it becomes colourless, colourless calcium dihydrogen, formation of calcium hydrogen carbonate. तो ये कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनता है। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो राइट आंसर बी ऑप्शन होगा, दो में, टू में। अब हमारे पास question number three, question number three के अंदर आपके पास कुछ सॉल्यूशन की टेबल दे रखी है और उसके पीएच कलर दे रखे हैं और उसकी अप्रोक्सीमेट पीएच है और सॉल्यूशन का नेचर आपके सामने दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम देखते हैं सभी के, जो सभी के सॉल्यूशंस जो हैं उनको हम समझते हैं कि सबके सॉल्यूशन में क्या-क्या होगा। तो हमारे पास सबसे पहले जो लेमन जूस है, लेमन जूस, उस लेमन जूस की यदि हम पीएच, आपके क्वेश्चन में क्या दे रखा है, पीएच का जो कलर है वो ऑरेंज दे रखा है, क्या दे रखा है, ऑरेंज, बट इसका जो राइट आंसर जो होता है वो गोल्डन येलो होता है। क्या होता है, गोल्डन येलो, ये राइट आंसर होता है। और पीएच जो है आपके क्वेश्चन के ऑप्शन में दे रखा है पीएच थ्री लेमन जूस की, तो इसकी पीएच भी अप्रोक्सीमेट टू और थ्री के बीच होता है, तो एसिडिक होता है। और आपकी बुक में, आपके क्वेश्चन में बेसिक दे रखा है, बट ये होता कैसा है, एसिडिक। तो पहला ऑप्शन तो ऑटोमेटिक ही गलत हो गया, ठीक है। सेकंड हम बात करते हैं milk of magnesia, milk of मैग्नीशिया, तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है उसका क्वेश्चन में कलर दे रखा है ब्लू। क्वेश्चन में क्या दे रखा है? ब्लू। और इसका कलर कैसा होता है? ये ब्लू कलर का ही होता है। कैसा होता है? ब्लू कलर का। ये भी ब्लू कलर का है, तो right answer blue, blue is the right. Next इसकी पीएच अगर हम देखें तो पीएच यहाँ पर 10 होती है, तो 10 पीएच राइट होती है और 10 पीएच जो है वो बेसिक होती है। मीन्स इसके चारों ऑप्शन जो है वो क्या है? राइट है। थर्ड ऑप्शन में यदि हम देखें गैस्ट्रिक जूस, गैस्ट्रिक जूस, तो गैस्ट्रिक जूस का क्वेश्चन में जो कलर दे रखा है वो रेड, बट गैस्ट्रिक जूस जो है वो कैसा होता है? कलरलेस होता है, इसका कोई भी कलर नहीं होता, कलरलेस होता है। इसकी पीएच क्वेश्चन के अंदर 6 दे रखी है, बट इसकी पीएच कितनी होती है? 2 टू 3, यानी 2 से 3 के बीच इसकी पीएच होती है। और इसका नेचर जो होता है वो क्वेश्चन में भी एसिडिक होता है और 2-3 पीएच पर कैसा होगा? एसिडिक होगा। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट क्या हुआ? गलत। यहाँ पर ये गलत, it means ये ऑप्शन भी गलत है। नेक्स्ट प्योर वाटर का आपको दे रखा है, फोर्थ आपको pure water, pure water, pure water का जो कलर आपके क्वेश्चन में दे रखा है वो येलो, येलो क्वेश्चन दे रखा है, बट प्योर वाटर का जो पीएच पेपर कलर होता है वो कैसा होगा? ग्रीन होता है। ठीक है, तो येलो यहाँ पर गलत हुआ। नेक्स्ट पीएच जो है वो 7, तो पीएच 7 प्योर वाटर की पीएच 7 होती है, ये राइट है। और नेचर कैसा होगा? न्यूट्रल होगा, तो ये यहाँ पर सही है। तो इसका मतलब यहाँ पर एक ऑप्शन गलत है और दो सही है, तो इसका मतलब ये भी गलत है। तीनों ऑप्शन किसमें सही हैं? तीनों ऑप्शन मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में सही है। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होगा। Milk of magnesia question number 3 का जो फर्स्ट, सेकंड ऑप्शन जो है वो सही है। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपका एक रिएक्शन दे रखी है। रिएक्शन है manganese oxide M N O two plus X H C L. इससे जो प्रोडक्ट बन रहा है वो मैग्नीज क्लोराइड बन रहा है plus Y H two O plus Z C L two. तो आपको इस क्वेश्चन में पूछा है in order to balance the above chemical equation the values of X Y and Z. तो इस रिएक्शन को आपको बैलेंस बनाना है और बैलेंस में आपको ये बताना है कि एक्स क्या होगा और वाई की वैल्यू क्या होगी और जेड की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए इसकी जो सॉल्यूशन होता है इसका, वो होता है कि यदि, यदि हम मैग्नीज क्लोराइड का एम एन मैग्नीज ऑक्साइड का रिएक्शन हम किससे करें, फोर एच सी एल से। फोर एच सी एल से यदि हम करते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, M N C L two plus two H two O plus C L two. C L two यानी जेड मीन्स एक। तो अब यहाँ पर इस रिएक्शन में देखिए एक्स क्या है हमारे पास फोर और वाई क्या है, वाई हमारे पास टू और जेड क्या है हमारे पास एक, जेड क्या है हमारे पास एक। तो ये option four two one, four two one का जो ऑप्शन है वो C option is right. C option क्या होगा, राइट होगा। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट है हमारे पास कि select washing soda from the following. तो आपके क्वेश्चन नंबर पाँच में, ये क्वेश्चन नंबर चार था, अब question number five. Question number five में आपको वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला बताना है। तो वॉशिंग सोडा जो होता है वो सोडियम कार्बोनेट और डेकाहाइड्रेट होता है, decahydrated H two O, sodium carbonate decahydrated. Decahydrate का मतलब है कि एच टू ओ का मॉलिक्यूल कितने होते हैं यहाँ पे, टेन होते हैं। तो सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेटेड, इसका ऑप्शन सी। तो साइंस क्वेश्चन नंबर फाइव में जो राइट आंसर है वो सी ऑप्शन होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? अब हमारे पास नेक्स्ट जो क्वेश्चन सिक्स है, उस क्वेश्चन सिक्स में आपको ये बताना है कि आपके तीन स्ट्रक्चर दी हुई है और इन तीनों स्ट्रक्चर में से आपको बताना है कि करेक्ट ऑप्शन क्या है। तो देखिए यहाँ पे ये थ्री स्ट्रक्चर हम बना लेते हैं। Question number six, question number six, six में एक आपके ये स्ट्रक्चर बनी हुई है और एक ए स्ट्रक्चर है, इसको हम ए स्ट्रक्चर कहते हैं, जिसपे ये कार्बन है और इस कार्बन पे ये दो एच यहाँ पे है, एक कार्बन यहाँ है एच और एच, एक कार्बन ये एच और एच, एक कार्बन यहाँ पे है और एच और एच है, और ये कार्बन एच और एच, ये कार्बन एच और एच, यानी यहाँ पर कितने कार्बन है, सिक्स कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स कार्बन है। ठीक है, तो ये एक साइक्लिक कार्बन होता है, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन है। बी स्ट्रक्चर देखते हैं, बी स्ट्रक्चर में क्या है भाई, ये बी स्ट्रक्चर है, ये बी स्ट्रक्चर है, ये यहाँ पर डबल बॉन्ड है, एक यहाँ पर डबल बॉन्ड है, एक यहाँ पर डबल बॉन्ड है। ओके, सी, ये एक H, C H, C H और C H, C H, C H. एक सी स्ट्रक्चर है, सी स्ट्रक्चर ये भी बेंजीन जैसी रिंग है, तो इसमें लेकिन इसमें हमारे पास दो ही का डबल बॉन्ड है, carbon hydrogen, carbon hydrogen hydrogen, carbon hydrogen, carbon hydrogen, carbon hydrogen, hydrogen, carbon hydrogen. अब देखिए, अब इसमें हमारे पास ऑप्शन देखते हैं। A and C are, first option है A and C are isomer of hexane and B is benzene. तो बी देखिए, बी तो बेंजीन है, बिल्कुल सही है, B is benzene, but A and C is not isomer, is not isomer. तो ऑप्शन ए इज रॉन्ग, तो इसका <clears throat> आइसोमर नहीं है। B option, A is an isomer of hexane, B is benzene and C is isomer of hexane. तो सी है वो आइसोमर का हेक्सेन नहीं है, बी है वो बेंजीन है, लेकिन ए का आइसोमर नहीं है। तो इसका राइट ऑप्शन जो है वो सी है। इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या है? सी है। सी इज, सी क्या है? A is saturated cyclic hydrocarbon and B and C are unsaturated cyclic hydrocarbon. ये एक साइक्लिक हाइड्रोकार्बन है, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन ये कैसा है? साइक्लिक हाइड्रोकार्बन। इसमें किसी प्रकार का कोई भी डबल बॉन्ड नहीं है, इसलिए ये कैसे हैं? सैचुरेटेड। तो A is saturated hydrocarbon, cyclic hydrocarbon, और बी एंड सी, ये बी है और ये सी है, ये दोनों क्या हैं? अनसेचुरेटेड साइक्लिक हाइड्रोकार्बन। तो ऑप्शन सी क्या है यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, question number seven, question number seven जो है उसमें देखिए आप एक इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग दे रखी है। तो इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड बना रखा है, एक सेटअप बना रखा है इलेक्ट्रो रिफाइनिंग का। देखिए question number seven, question number seven है। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर आप देखेंगे कि एक इलेक्ट्रोड बना हुआ है, ठीक है, ये एक एनोड है, एक एनोड ये है, दो एनोड हैं, ये है प्लस जिसको हम बोलते हैं एनोड, और ये है माइनस इलेक्ट्रोड, इसको हम बोलते हैं कैथोड।
ठीक है, कैथोड और एनोड। तो यहाँ पर जो कैथोड है इसमें आपको इनकरेक्ट पूछा गया है, इनकरेक्ट आपको यहाँ पर पूछा गया है कि इनकरेक्ट ऑप्शन क्या है। तो the following diagram show the electrolytic refining of copper, which of following statement is incorrect description of the process. तो यहाँ पर जो एनोड होता है वो एनोड किसका बना होता है, इम्प्योर, ये बना होता है इम्प्योर, इम्प्योर मेटल का। और यहाँ पर जो मेटल है वो क्या है, कॉपर। कौन सी मेटल है, कॉपर है। जबकि कैथोड जो है वो प्योर मेटल का बना होता है, प्योर मेटल का। और यहाँ पर जो सॉल्यूशन हम इलेक्ट्रो है, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है कि ये एक कंटेनर बनाया गया है और इसमें ये इलेक्ट्रोड है, दो इलेक्ट्रोड हैं इसमें, एनोड प्लस चार्ज एनोड और ये माइनस चार्ज जिसको हम बोलते हैं कैथोड। एनोड जो है इम्प्योर मेटल का बना हुआ है, इम्प्योर मेटल, और वो इम्प्योर मेटल कौन सा है, कॉपर, कॉपर मेटल को, यानी मेटल को हम सेपरेट करते हैं तो उस प्रोसेस को बोलते हैं इलेक्ट्रो रिफाइनिंग। और ये प्योर मेटल का बना होता है, प्योर मेटल कॉपर कैथोड। इसमें सॉल्यूशन होता है जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन। ये इलेक्ट्रोलाइट किसका बना होता है, इलेक्ट्रोलाइट, ये इलेक्ट्रोलाइट जो है वो कॉपर सल्फेट का बना होता है, यानी जो भी मेटल होता है उसके सल्फेट का या उसके साल्ट का विलयन होता है, सॉल्यूशन होता है। अब इसमें करंट जब हम फ्लो करते हैं तो यहाँ से जो इम्प्योर, इम्प्योर कॉपर मेटल होता है वो इलेक्ट्रोलाइट में डिजोल्व होता है, और इलेक्ट्रोलाइट में डिजोल्व होने के बाद यहाँ से किस पे डिपॉजिट हो जाता है, प्योर, प्योर कॉपर जो है वो कैथोड पर डिपॉजिट होता है। तो जो इम्प्योरिटी होती है वो इम्प्योरिटी कहाँ पर कलेक्ट हो जाती है, एनोड के नीचे, एनोड के बॉटम में, और इसको हम बोलते हैं एनोड पंख। इसको हम क्या कहते हैं, एनोड पंख कहते हैं। तो इसमें देखिए फर्स्ट इसमें जो राइट ऑप्शन होगा वो राइट ऑप्शन डी है, क्योंकि इसमें यहाँ पर आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो ऑप्शन डी है वो राइट है। On passing the current through the electrolyte the pure metal, देखो pure metal, pure metal anode से बता रहा है, एनोड से प्योर नहीं निकलती, यहाँ से इम्प्योर मेटल रिलीज होती है। The pure metal from anode dissolve into electrolyte, ये गलत है, यहाँ पर प्योर नहीं होती, यहाँ पर इम्प्योर मेटल जो है वो एनोड से इलेक्ट्रोलाइट में डिजोल्व होती है। Question number eight, question number eight आपसे पूछा क्या है कि, uh, the following statement about small intestine, select the incorrect statement. तो इनमें से आपसे इनकरेक्ट पूछा है, तो इनकरेक्ट में पहला आपका ऑप्शन है the length of small intestine in herbi animals differs as it depend on the type of food they eat.
तो हर्बीवोर्स और एनिमल्स में जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसकी लेंथ अलग अलग होती है, ये बात सही है। The small intestine in the site of complete digestion of food, ये बात भी सही है। The small intestine receive secretion from liver and pancreas, ये स्टेटमेंट भी राइट है। एंड फोर्थ देखिए, the villi of small intestine absorb water from the unabsorbed food before it get removed from the body via the anus, ये स्टेटमेंट गलत है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो डी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन में an organism which break down the food material outside the body and then absorb it. तो जो सेप्रोफाइट ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी बॉडी से एंजाइम्स रिलीज करते हैं और एंजाइम्स के through body outside of the body उस फूड मटेरियल्स को डिकम्पोज करते हैं और देन डिकम्पोज मटेरियल को एब्जॉर्ब करते हैं। तो ऐसा ऑप्शन जो है वो राइजोपस सेप्रोफाइट होता है। तो राइजोपस जो है क्वेश्चन नंबर नाइन में जो करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो डी होगा। क्या होगा? डी, ए फंजाई सेफ्रो राइजोपस। तो राइजोपस जो फंजाई है वो यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपसे पूछा है कि which of following metal do not corrode. तो do not corrode question number ten, ten के अंदर कौन सी मेटल मॉइस्ट एयर में कोरोशन नहीं होगा? तो यहाँ पर गोल्ड जो मेटल होती है, और गोल्ड कौन सा ऑप्शन है? C, C is right option. तो सी के अंदर जो गोल्ड है उस गोल्ड का मॉइस्ट एयर में कोरोशन नहीं होता। Question number eleven, question number eleven की हम बात करते हैं। Select from the following the correct statement about tropic movement in plants. तो ट्रॉपिक मूवमेंट में क्या होता है, कोई स्टिमुलस होता है, वो स्टिमुलस कौन सा होता है? स्टिमुलस। यहाँ पर स्टिमुलस जो है वो दो होते हैं, एक होता है टच और एक होता है टेम्परेचर। तो इस स्टिमुलस के रेस्पॉन्स में प्लांट में जो मूवमेंट होता है उस मूवमेंट को बोलते हैं ट्रॉपिक मूवमेंट। तो ऑप्शन ए जो है क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवन का ए ऑप्शन जो है वो राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बोलता है the statement that correctly describe the characteristic of a gene. Gene के कौन से करेक्टर सही हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन जो है देखिए, the individual of a given species a specific gene is located on a particular chromosome. तो किसी भी स्पीसीज के अंदर जो स्पेसिफिक जीन है वो एक पर्टिकुलर क्रोमोसोम पर पाए जाते हैं, ये बात सही है। A gene is not the information source for making protein in the cell. ये कह रहा है कि जीन जो है वो प्रोटीन बनाने के लिए, प्रोटीन बनाने के लिए इंफॉर्मेशन सोर्स नहीं है, ये बात गलत है क्योंकि जीन ही प्रोटीन बनाता है। Each chromosome has only one gene located along its length. ये कह रहा है कि एक जीन एक क्रोमोसोम प्रत्येक क्रोमोसोम की संपूर्ण लंबाई पर पाया जाता है, ये गलत है। तो नेक्स्ट डी देखिए, all the inherited trait in human being are not controlled by gene. तो जीन से इनहेरिटेड ट्रेट्स जो है उनको कंट्रोल नहीं करते हैं, ये बात गलत है। बट जीन जो है वो इनहेरिटेड ट्रेट्स को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में जो राइट ऑप्शन होगा वो राइट ऑप्शन क्या होगा, ए होगा। First option is right.
Question number 13, in domestic electric circuit the wiring with 15 ampere current rating is for the electric device which have, जो, जो डिवाइस हम घरों में डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में यूज़ लेते हैं उनमें 15 एम्पियर करंट रेटिंग क्यों लेते हैं? क्योंकि 15 एम्पियर रेटिंग जो है वो हाई पावर कंजम्पशन जो इक्विपमेंट है उसमें यूज करते हैं। तो high power rating such as geyser, तो ये इसका ऑप्शन होगा राइट। क्वेश्चन नंबर 13 में कौन सा ऑप्शन होगा? A option is right option होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर जो है वो 14, क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 एक फिजिक्स का क्वेश्चन है आपके, तो उसको देखिए हम सॉल्व करते हैं क्या होता है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि इफ फोर रजिस्टर, कितने हैं क्वेश्चन नंबर 14, 4 क्या है? रजिस्टर है, रजिस्टर कितने हैं? 4, और इसके रेजिस्टेंस कितना है? इसका रेजिस्टेंस जो है वो 8 ओम है। कितने ओम है? 8 ओम। तो अभी जब इसको हम सीरीज में जोड़ते हैं, <coughs> connected in series, connect in series, series के अंदर यदि हम जोड़ते हैं तो इसका तक क्वेश्चन सॉल्व किए थे, क्वेश्चन नंबर 8, 9, 10, 11, 12, 13, ये सभी के करेक्ट ऑप्शन हैं। क्वेश्चन नंबर 13 में जो ए ऑप्शन है उसमें ये बताया गया है कि जो हमारे हाउस के जो इलेक्ट्रिक है, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट होते हैं, जैसे गीजर है, एसी है, इनमें क्या होता है कि हायर पावर, पावर को कंज्यूम करने के लिए 15 एम्पियर का वायर आपको, रेटिंग पावर आपको यूज में लेना होता है, इसलिए इसका ऑप्शन जो है वो 13 का ए होगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, 14 का ए देखिए, 14 के अंदर आपको 14 में एन के नंबर दिए गए हैं, एन के नंबर हैं यहाँ पर 4 और आर आपको दिया गया 8। तो हम अगर सीरीज के अंदर, सीरीज में यदि इनको जोड़ते हैं 4 रजिस्टर्स को, तो इसका इफेक्टिव रेजिस्टेंस आर एस बराबर होता है एन आर, और एन आर में एन की वैल्यू 4 into eight is equal to thirty two ohm. ये हमारा सीरीज का रेजिस्टेंस आ जाता है। अगर हम इसको पैरेलल में सीरीज, पैरेलल में कनेक्ट करें तो पैरेलल में कनेक्ट करने पर इसका जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस आर पी होता है वो आर अपॉन एन होता है। आर हमारे पास कितना है 8 और एन हमारे पास, तो ये हमारे पास कितना आ गया 2 ओम इसका वैल्यू आ गया। अब इसका रेशियो यदि हम देखें R S upon R P, तो आर एस और आर पी का जो रेशियो होता है थर्टी टू अपॉन एट, ये हम, ए, sorry, thirty two upon two ohm तो ओम से ओम कट गया तो ये हमारे पास 16 हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी। क्वेश्चन नंबर 14 का जो करेक्ट आंसर है वो डी होता है। और क्वेश्चन नंबर 15 का जो करेक्ट आंसर होगा मेरे अकॉर्डिंग वो क्वेश्चन नंबर सी होगा। बाकी इसको हम सोल्व करके एक बार बता देंगे आपको। तो क्वेश्चन नंबर 15 जो है उस क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर 16 की हम बात करें, क्वेश्चन नंबर 16 की यदि हम बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 16 में आपसे, अ, इंक्रीज्ड डिपेक्टेड चेंजेस पूछा गया है। तो यहाँ पर अगर नॉर्मल करंट आई है तो P यहाँ पर क्या होता है, आई स्क्वायर आर होगा। आई स्क्वायर आर क्या होगा, नॉर्मल पावर डिपेक्टेड होगा। यदि हम इसको इंक्रीज कर देते हैं, आई से इसको 100% इंक्रीज कर देते हैं तो ये कितनी बन जाती है, टू आई, और टू आई जो बनती है उसको हम कहते हैं I dash. यानी स्टार्टिंग में आई थी उसका 100% बढ़ा देते हैं, तो बढ़ाने पर 100% बढ़ाएँगे तो वो डबल हो जाएगी, तो I dash बराबर आई हो, I R हो गया, टू I R. और पी डैश बराबर क्या हो गया, पी डैश बराबर होता है I dash का स्क्वायर और आर, और पी डैश बराबर I dash हमारे पास टू आई है, टू आई का स्क्वायर और आर, ये कितना हो गया फोर आई स्क्वायर आर. और फोर आई स्क्वायर में जो आई स्क्वायर आर है वो हमारे पास पी है, तो पी डैश बराबर फोर पी हमारे पास वैल्यू आ गई। अब बढ़ाने के बाद में इसमें जो चेंजेस आता है वो चेंजेस क्या है, P dash minus P upon P into hundred, और पी डैश हमारे पास कितना है four P, four P minus P upon P into hundred, तो इसका सॉल्यूशन होगा तो वो क्या होगा थ्री हंड्रेड परसेंटेज। तो correct option is C, C sixteen के अंदर सी होगा। अब क्वेश्चन नंबर 17 की हम बात करें तो यहाँ से 17, 18 और 19 ये 3 20, तो ये हमारे पास चार क्वेश्चन जो हैं <clears throat> जो एसरेशन और रीजन के हैं। तो 17 का जो एसरेशन दिया गया है वो है genes inherited from parent, parents decides the sex of a child. तो जीन जो है वो पेरेंट से और ट्रांसफर होते हैं और सेक्स को डिटरमाइन करते हैं, ये बात सही है, यानी ए is correct. अब आर क्या है देखिए, R X chromosome in a male child is inherited from his mother. तो मेल के अंदर जो एक्स क्रोमोसोम होता है वो मदर से आता है ना कि फादर से, इसलिए आर यहाँ पर गलत है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, सी होगा। सी ऑप्शन क्या है कि A is a true and but R is false. Question number 18, 18 में देखिए क्या होगा।
एसरेशन कह रहा है कि the colour of aqueous solution of copper sulphate turns colourless when a piece of lead is added. तो अगर हम देखो क्या है कि ये कह रहा है कि copper sulphate C U S O four plus इसमें lead P B, P B more active है किससे, कॉपर से। तो ये क्या करती है, इस कॉपर को रिप्लेस कर देती है। तो ये रिएक्शन है डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट में क्या है, P B S O four बन जाएगा और कॉपर रिलीज हो जाएगा। तो यहाँ पर जो कॉपर सल्फेट होता है, colour of aqueous solution of copper sulphate turns colourless, तो ये क्या है, कलरलेस है। कलरलेस में यहाँ पे क्या है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हुई, तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है इज एडेड टू इट, यानी ए इज करेक्ट। अब ये बोल रहा है कि lead is more reactive than copper, correct बात है, ये मोर एक्टिव है और ये लेस एक्टिव है, तो कॉपर को रिप्लेस कर देता है, तो lead is more reactive than copper and hence displace copper from its salt solution. तो यहाँ पर A and R both are true and R is correct explanation of A. तो क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ए होगा। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, 19 क्या होगा, 19 को हम समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, 19 क्या कह रहा है, the strength of magnetic field produce at the centre of a current carrying circular coil increase on increase the number of turn it. ये कह रहा है कि किसी भी, आ, सिलेंड्रिकल जो कॉइल है, उस सिलेंड्रिकल कॉइल में यदि हम इंक्रीज करते हैं नंबर ऑफ टर्न्स, ये सिलेंड्रिकल कॉइल्स है, इन कॉइल्स की नंबर जितनी इंक्रीज करेंगे, नंबर टर्न नंबर, तो टर्न नंबर इंक्रीज करते ही मैग्नेटिक जो फील्ड होता है बी, वो बी भी क्या होता है, इंक्रीज होता है। ये बात सही है। और रीजन क्या कह रहा है, the current in each circular turns has the same direction as and the magnetic field due to each turn just added up. तो यहाँ पर प्रत्येक कॉइल के अंदर जो प्रत्येक कॉइल है ना, टर्न जो है ईच टर्न, उस ईच टर्न में जो डायरेक्शन होगा करंट का, वो करंट का डायरेक्शन क्या होता है, सेम होता है। तो ए और R both are true and R is explanation of A. तो 19 के अंदर जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा, ए होगा। ठीक है, 20, 20 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 में कह रहा है कि the left atrium receive deoxygenated blood from pulmonary vein. जैसे ये हम हार्ट की बात करते हैं, सपोज ये हमारा हार्ट है, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, और राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। ये किससे, ये कह रहा है left atrium, left atrium receive oxygenated blood by pulmonary vein, pulmonary vein से रिसीव करता है, सही बात है। और right atrium transfer, right atrium transfer deoxygenated blood to the right ventricle, यानी यहाँ पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ये किसको ट्रांसफर करेगा, राइट वेंट्रिकल को, सही बात है। And which pump it to the lungs, और ये कहाँ पर ट्रांसफर करता है, लंग्स को, for oxygenation, for oxygenation means ये भी सही है। तो A and R is both true, A and R both are true and R is correct explanation of A. तो 20 के अंदर जो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, वो होगा ए। ओके, ये, ये हो गया। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हमने CBSE class 10th science के पेपर का सेक्शन ए को सोल्व किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम सेक्शन बी को सोल्व करेंगे, तो आप नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करें, कल आपको नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगा। Thank you.